Hello guys, welcome to back my YouTube channel. तो चलिए गाइस, आज हम बात करने जा रहे हैं घर में लगाई जाने वाली कंसील्ड कॉक में लगे हुए स्पेंडल को किस तरह चेंज करें, how to change concealed spindle. जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने इस तरह की इस कंसील्ड को घर में लगाने के लिए लेके आ चुके थे और जिसमें कुछ बग्स आए तो हम इसे खोल के ला लिए हैं और इसमें के जो स्पेंडल है उसको हम किस तरह चेंज कर दे। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हम इस स्पेंडल को इस वीडियो में खोल के बताने वाले हैं कि यह किस तरह खुल जाएगा और यह कहाँ लगा हुआ रहता है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरह की नई नई अपडेट्स आप तक हम पहुँचा सकें। और लाइक एंड कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए हम बता देते हैं कि इस स्पेंडल को किस तरह आपको इसे खोल लेना है। आपको जो ये दिखाई दे रहा है इस तरह का एक हैंडल, ये जो बंद और चालू का काम करता है, यह अंदर में लगा हुआ स्पेंडल ही बंद और चालू का काम करता है, जो कि पानी को रोक देता है बंद करने के लिए और चालू करने के लिए चालू कर देता है। इस स्पेंडल को लगा दिया गया है, हम इसे खोल देते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यह ब्लू कलर की जो सील लगी हुई है पैकेजिंग, इसे हम खोल लेते हैं। अगर ये ना खुले तो आप इसे किसी स्क्रू ड्राइवर की मदद से भी खोल सकते हैं, बट ये खुल चुका है। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इसके अंदर में एक एलंकी बोल्ट लगा हुआ है। उस एलंकी बोल्ट को आपने एक एलंकी से खोल लेना है, जो कि नल के सारे पार्ट्स खोलने के लिए एक एलंकी आती है। इस तरह की आपको एक एलंकी लेके आ जाना है और इस एलंकी से इसे खोल लेना है। हम इसे खोल के दिखा देते हैं। इस तरह से आप इसे खोल सकते हैं, पीछे की ओर घुमाते हुए हमने इसे खोल लिया है और यह खोल के अंदर निकल चुका है यह बोल्ट। आप इसे सामने की ओर खींचते हुए हम इसे निकाल लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यह खुल चुका है। हमने इसे खोल लिया है और देख पा रहे हैं आप, यह स्पेंडल बिल्कुल अच्छी तरह से दिखाई दे रहा है। और ये जो आपको दिखाई दे रही है स्टील बॉडी, इस स्टील बॉडी को आप इस तरह से पीछे की ओर घुमाते हुए खोल सकते हैं। इस तरह से हमने इसे निकाल लिया है।
और आप देख पा रहे हैं कि यह स्पेंडल किस तरह का बना हुआ है। यह सारा का सारा पीतल का बना हुआ है और इस स्पेंडल को आप इस पाने से खोल सकते हैं। पंद्रह नंबर आपको यह पाना लेके आ जाना है और इस पाने से हम इसे खोल के बता देते हैं। इस तरह से हमने इसे खोल लिया है। तो ये बिल्कुल आसान तरीके से इसे हमने खोल के बता दिया है और इन जो सारे छोटे-छोटे हमने पार्ट्स को खोल रखा है, इन पार्ट्स को आपको अच्छे से रख देना है ताकि यह घूमे ना। इस तरह से आप देख सकते हैं यह स्पेंडल बना हुआ है जो कि इसकी रॉड लंबी है। यह कंसील्ड में इतनी लंबी रॉड लगती है और आप अगर नल के स्पेंडल को चेंज करना चाहते हैं तो हमने उसकी भी वीडियो अपलोड करके रखा हुआ है, आप उस वीडियो को देख के वो भी सीख सकते हैं। इस तरह से आप इस स्पेंडल को खोल सकते हैं और जिस तरह हमने इसे खोला है उसी तरह इन सारे पार्ट्स को नई स्पेंडल ला के लगा सकते हैं और इन्हीं सारे पार्ट्स को जोड़ सकते हैं। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक कि हम किस तरह कंसील्ड में लगे हुए स्पेंडल को चेंज करें, how to change concealed spindle. तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। आप इस तरह की वीडियोस हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं और समझ सकते हैं। Thank you.